अमानक बीच होशंग बाद पीप्रियाश्यत्र में किसानक को निरंतर अमानक बीच दिये जा रहे है किसान से पूरे पैसले का सर्टीफाइड बीच गहा कर अमानक बीच दिये गए वह बीच पूरी तरह से अमानक है वही देखा जाए तो क्रश्विभाग की कारवाही केवल नाम के लिए ही चेकिंग कर रही है हशगबाज शेत्र पूरी तरह से किसानी पर निर्बर है वही देखा जाए तो क्रशी भाग द्वारा दवाई और बीच के संदर में दिये जाने वाली जाच इंडर नहीं की जाती है केवल नाम मात्र के लिए है किसान आशिश पटेल ने बताया कि आज शेतर में अमानक बीजों की भरमार दहुत अतिक है वही देखा जाए तो किसानों को दी जाने वाले बीजों के धान का मुल्य आस्मान चूते नजर आ रहा है पर नदो इन पर किसी भी प्रकार से कोई ऐसी कारवाही नहीं की जा रही है जिसमें भारी दामों पर लोग लग सके पीप्रिया शेत्र में सांडिया रोड पर इस्ते जनहित करशी सेवा केंद पर किसान आशिश पटेल ने जनहित करशी सेवा केंद पर धान की बीज की थेली वापस की जिसमें आशिश पटेल ने बताया कि धान का जो बीज हमें बताय गया था वो छोटी प्लास्टिकी की डिब्बी में रखे नामूना देख कर लिया था पर तो जब हमारे द्वारा बीच के थेले खोले गए तो उसमें अच्छा बीच नहीं निकला इसे कई दाने काले नजल आये और किटाणूं की मातरा भी पहुत अदिक थी और हमने यह अभी जनहित कर्शिवा के इंदर पर वापस किया और शेतर में बिक रहे अमानक बीच उन नकली दवाईयों के खिलाग किसानों में आखरोश ने जराया कर्शिविभाग की टीम ने पकड़ा अमानक बीच और सैंपल लिये होशंगाबाद से जीला ब्यूरो अनिल यादव की रिपोर्ट मतलब लगभग कितना पूरा तो किया है जो शासन ने मेरे को लक्ष दिया उसमें मैं कहीं पीछे नहीं तो क्या पाया गया अभी तक एक आद कोश्ची के ऊपर कारभाई देखने को मिली कि वही ना अतुर्टेडर्स का लाइसंस ने रस्त दिया कर दो है जो है जो अवादी दाम कर ने लाम मिस्टी याद